डिस्क मैंजमेंट सर्च करने के बाद आपको इसको ओपन करने के बाद यहां पर देखेंगे आपको दो डिस्क नजर आएगी एक जो डिस्क 0 है और एक दूसरी जो डिस्क 1 है डिस्क 0 जो मेरे इंटरनल SSD है उसके पार्टेशन CD drive saw कर रहे हैं और disc 1 जो हमने external connect की है लेकिन वो detect नहीं हो रही है उसके partition से आपको बता रही है तो आपको जो पहला तरीका उसके अंदर करना क्या है कि यहाँ पर आप देखेंगे कि जो यह offline का mark है उसको आपको online करना है तो इसके लिए आपको क्या करना इस पर right click कीजिए और इसको online कर दीजिए जैसे ही आप online करेंगे system आपके external hard disk को so करना शुरू कर देगा क्योंकि यह इतने देर तक offline थी तो आप देखेंगे यहाँ पर निचे right side में यह drive और जितने भी drive से disc 1 की